रामगढ़ से टिकट कटने से नाराज विधायक ज्ञानदेव आहूजा के तेवर वापस नरम पड़ते दिखाई दे रहे हैं। आहूजा अब सांगानेर विधानसभा से निर्दलीय के रूप में भरा गया अपना नामांकन पत्र वापस ले सकते हैं। इसके संकेत भी मिल गए हैं। अपने एक दिवसीय दौरे पर Jaipur आए अमित शाह जब वापस बीकानेर के लिए रवाना हो रहे थे, तभी एयरपोर्ट पर पार्टी से नाराज चल रहे ज्ञानदेव आहूजा महापौर अशोक लाहोटी के साथ वहां पहुंच गए। इस दौरान आहूजा की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे और फिर पार्टी अध्यक्ष अमित शाह से भी चर्चा हुई। इस दौरान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदनलाल सैनी और भाजपा के प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना भी मौजूद रहे। करीब 10 मिनट तक चली इस बातचीत के बाद ज्ञानदेव आहूजा ने कहा कि वह अपना नामांकन वापस लेंगे या नहीं, इसका फैसला सिंधी समाज से चर्चा करने के बाद लेंगे। जी।
एक तो ये हुआ कि वो सिंधी समाज के बूते पर लड़ रहे थे चुनाव और जीतते तो सिंधी समाज के विधायक होते, पूरे सांगानेर के विधायक नहीं होते। कैसी सोच है।
जी।
दूसरा ये कि ये वोट जो काट रहे थे बीजेपी के, आपने कहा महापौर अशोक लाहोटी, उनको महापौर मत बोलिए, उनको सांगानेर के भाजपा प्रत्याशी बोलिए।
जी, अब उनके प्रति जी जी प्रत्याशी जी।
उस नाते ही वो इनको पकड़ के ले गए थे, क्योंकि अगर ये मैदान में डटे रहते हैं तो अशोक लाहोटी की संभावनाएं क्षीण हो जाती हैं, इसलिए अशोक लाहोटी उनको पकड़ के ले गए, अशोक लाहोटी समझा के ले गए, अशोक लाहोटी ने मैनेज किया ये कि वसुंधरा राजे से इनकी मुलाकात हो जाए और मुख्यमंत्री के कहने सुनने के बाद कोई असर आए, विड्रॉ कर लें।
जी। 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 जी।
ज्ञानदेव आहूजा अगर खड़े रहते तो घनश्याम तिवाड़ी की पोजीशन कंफर्टेबल होती।
जी।
ज्ञानदेव आहूजा खड़े नहीं है तो ऐसा माना था कि वो सिंधी वोट बीजेपी को पड़ेंगे। लेकिन मैं फिर एक बात कहना चाहता हूं कि ये जो विचार परिवार जिसका नाम लिया था, विचार परिवार के लोग, तो विचार परिवार के वोट बटेंगे, पहले तीन में बट रहे थे, अब दो में बटेंगे।
जी।
जरूरी नहीं सिंधी सिंधी होकर सोचे, सिंधी संघी होकर भी सोच सकता है और संघी विचारधारा को, आचरण को, पांच साल की कशमकश को, घनश्याम तिवारी की कशमकश को भी देखकर वोट दे सकता है।
जी।
तो इसलिए अब जो इनका अगर नाम वापस लेने का फैसला होता है,
जी।
हो सकता है ऐसा फैसला हो, मिल ली वसुंधरा राजे से यही रही हुई कशिश, तो वो कसक उनकी निकल गई और इस फैसले के बाद में थोड़ी सी भाजपा को कंफर्ट लेवल मिल जाएगा सांगानेर की सीट पर घनश्याम तिवाड़ी के मुकाबले लड़ने के लिए।
जी। अभी मैंने आपसे पूछा था कि कांग्रेस कई सीटों पे फंस रही है अपने बागियों से, यही हम बात भाजपा के बारे में करें तो क्या लगता है यहाँ ऐसे कौन से बागी हैं जो आपको लगता है जैसे भवानी सिंह राजावत मान गए, ज्ञानदेव आहूजा मानने वाले हैं, और कौन लोग हैं जो बैठ सकते हैं?
जीवाराम चौधरी सांचौर में है, उनके साथ दस पंद्रह हजार लोगों का सैलाब उमड़ा था मीटिंग में, तो अब उनको भी समझाइश चल रही है। ये जो मंत्री हेम सिंह भड़ाना है जो बगावत करके चुनाव लड़ रहे हैं, रिणवा हैं बगावत करके चुनाव लड़ रहे हैं, गोयल है, सुरेंद्र गोयल, वो बगावत करके चुनाव लड़ रहे हैं। तो अभी अपने मंत्रियों को समझाएंगे सबसे पहले, वर्तमान मंत्री हैं वो, विधायक भी हैं, मंत्री भी हैं, कि वो आप बगावत ना कीजिए, आपको हम राज आएगा तो ये कर देंगे, वो कर देंगे। तमाम तरह की समझाइश चलती है, ऑफर चलती है, लेन देन चलता है, सब होता है, मतलब विचारों का लेन देन कि ऐसा होता है ऐसा, ऐसा होता है ऐसा, तो वो सब चलेगा। लेकिन फाइनली पिक्चर जब सामने आएगी तो मुझे लगता है कम से कम भी तीन चार प्रभावशाली बागी बीजेपी के और तीन चार प्रभावशाली बागी कांग्रेस के मैदान में रह जाएंगे। इतने तो कम से कम रहेंगे ही रहेंगे दोनों तरफ से।
जी।